और कल एक जबरदस्त तरीके से नए परिणाम आने हैं। तेलंगाना से लेकर राजस्थान तक नीला झंडा और हाथी निशान दौड़ेगा। बीएसपी के बिना और जीजीपी के बिना सरकार नहीं बनेगी। bahujan samaj party अब अब पूरा कांटा बन के इन मनुवादियों के गले में फंसने वाली है कल, और बिना bahujan samaj party के कहीं भी सरकार नहीं बनेगी किसी भी किन्हीं भी परिस्थितियों में। ये ये मीडिया चैनल दिखा नहीं रहा है, सिर्फ कांग्रेस बीजेपी कांग्रेस बीजेपी, इनकी ये साजिश है इस देश में लोकतंत्र को खत्म करने की साजिश है। और ये भोंपू मीडिया, ये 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 जातिवादी मीडिया, ये उसको दिखा नहीं रहा bahujan samaj party को।
आज की रात बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है क्योंकि कल चार राज्यों में जो चुनाव हुए थे उसके नतीजे आने वाले हैं। मेरे साथ bahujan samaj party के सपोर्टर अशोक ज्ञानी जी हैं। चार राज्यों के नतीजे आएंगे, परसों मिजोरम में जो चुनाव हुआ था उसकी गिनती होगी। क्या लगता है किसकी बयार बह रही है? exit poll ने तो कह दिया बीजेपी सब जगह है।
देखिए, बीएसपी सब जगह है, बीजेपी नहीं है। ये सिर्फ दृश्यम, ये गोदी और गांधी मीडिया, इन्होंने इस देश के अंदर इसको कांग्रेस और बीजेपी को स्थापित करने की शपथ ली हुई है। और bahujan samaj party इनकी सबसे बड़ी राइवल है, क्योंकि bahujan samaj party इन दोनों मनुवादी पार्टियों से बिल्कुल भिन्न है और बाबा साहब के विचारधारा के मुताबिक वो सत्ता कायम करना चाहती है। इस देश के पिचासी प्रतिशत लोगों की सत्ता कायम करना चाहती है, इसलिए इनकी सबसे बड़ी शत्रु बीएसपी है। और जबकि देखिए, ये जो ये जो गोदी और ये गांधी मीडिया ये बैठा हुआ है, जबकि बीएसपी तीसरी नंबर नंबर तीन की सबसे बड़ी राष्ट्रीय पार्टी है और उसको बिल्कुल इग्नोर करके, दरकिनार करके इस तरीके से पूरा, चाहे चुनाव कैंपेन के दौरान की बात हो, चाहे वो अभी अभी इसमें वो, वो उनका वो प्रचार दिखा रहे हैं, वो तमाम किसको कितनी सीटें मिल रही हैं, लेकिन इन्होंने ना तो तेलंगाना से लेकर के राजस्थान तक बीएसपी की रैलियों को कवर किया, ना राष्ट्रीय अध्यक्ष राष्ट्रीय नेता बहन कुमारी mayawati का कोई स्टेटमेंट दिखाया, पूरा कोई प्रचार नहीं दिखा। और अब जो ये exit poll दिखा रहे हैं, इसमें भी ये इन्होंने बीएसपी को बिल्कुल गायब कर दिया, सिरे से नकार दिया है। आपने एक दृश्यम पिक्चर देखी होगी, उसमें वो दृश्य वो बताता है कि ऐसे ऐसे, वो करता कुछ नहीं है, वो बताता दृश्य कायम करता है। उसी तरीके से ये गोदी और गांधी मीडिया कांग्रेस और बीजेपी की सीटें बता करके एक दृश्यम कायम कर रहे हैं और ये बिल्कुल मशीनों के द्वारा उतनी सीटें ये अंदर खाते बांटने की स्थिति है।
एक बात बताइए कि न्यूज़ 24 हो, एबीपी न्यूज हो, इंडिया टीवी हो, आज तक जितने टीवी चैनल हैं, ये लोग दावा करते हैं कि हर साल इनके exit poll पूरी तरीके से सही साबित होते हैं, सटीक साबित होते हैं। लेकिन इस बार भी अगर सटीक साबित होते हैं तो सही साबित होते हैं तो bahujan samaj party लड़ाई से बाहर है, लड़ाई से बाहर थी और है भी।
देखिए, ये इसलिए एक दावा करते हैं कि भाई ठीक होंगे क्योंकि सरकार इनके साथ है, सरकार के साथ इलेक्शन कमीशन है, इलेक्शन कमीशन के साथ उनके पास तमाम वो अथॉरिटीज़ हैं, वो तमाम सरकारी संस्थाएं हैं, चाहे वो वो पुलिस हो, चाहे अर्धसैनिक बल हो, तमाम वही तो हैं, वही तो रक्षक हैं और वही वही उसको भक्षक हैं, वही तमाम मशीनें बदलने वाले हैं। लेकिन इस बार जो कल बहन जी बहन कुमारी mayawati ने तुरंत तुरंत उन्होंने एक मीटिंग बुलाई और चेतावनी दे दी अपने तमाम कार्यकर्ताओं को कि वहाँ पर पूरी तरीके से जितने भी वहाँ स्टोर रूम है वहाँ पर उनको तमाम उनको आ, उनकी निगरानी करो। और कल एक जबरदस्त तरीके से नए परिणाम आने हैं और इनको गड़बड़ करने से रोका जाएगा। तेलंगाना से लेकर राजस्थान तक नीला झंडा और हाथी निशान दौड़ेगा। और ये जिस तरीके से अन्य में बता रहे हैं bahujan samaj party को, ये बाकियों को हो सकता है इनमें से कोई पार्टी को अन्याय करना पड़े और bahujan samaj party मुख्य इनको लगानी पड़ेगी अपने उसके ऊपर।
चलिए आप बता दीजिए कि राजस्थान में 200 विधानसभा कुल सीटें हैं, 199 पर मतदान किया गया, कितनी सीटें bahujan samaj party को आ रही हैं? आपका क्या EXIT POLL है?
हाँ जी बिल्कुल, 30 से और 45, 35 से 45 सीटें bahujan samaj party को राजस्थान में आ रही हैं।
हाँ,
और तेलंगाना में तो एक तरफा सरकार बनने की स्थिति में है।
कितना वहां पर 119 सीटें हैं।
हाँ बिल्कुल, वहां पर 119 है, वहां पर 60 से 65 सीटें एक तरफ बढ़ रहे हैं, वहां पर पैंसठ, साठ से पैंसठ सीटें वहां आर एस प्रवीण साहब के खाते में।
मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़,
मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में भी वो स्थिति होनी कि बीएसपी के बिना और जीजीपी के बिना सरकार नहीं बनेगी।
हाँ, कितनी सीटें आ रही हैं?
देखिए देखिए सीटें छत्तीसगढ़ में 30 से 35 सीटें हैं और, और जो मध्य प्रदेश है यहाँ पर 20 से 30 सीटें हैं bahujan samaj party और जीजीपी को आ रही हैं।
90 सीटें हैं छत्तीसगढ़ में, मतलब 230 सीटों में से आप कह रहे हैं कि सिर्फ 20 सीटें bahujan samaj party को मिल रही हैं।
मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में हाँ हाँ, लेकिन वहां पर, वहां पर जो नेक टू नेक फाइट है उसमें हो सकता है ज्यादा हो जाए, लेकिन वहां पर जो है नेक टू नेक फाइट है और जिस तरीके से इन्होंने वहां पर घेराबंदी की है, वहां पर अपनी उसकी प्रशासन के द्वारा सबके द्वारा, उसके बावजूद भी वहां 20 से 30 सीट सीटें बीएसपी और जीजीपी की प्लस सीटें होंगी, जो भी होंगी वहां पर आएंगी।
हाँ, मध्य प्रदेश में बात कर रहा हूं, 230 सीटें हैं। अज्ञानी जी, ऐसा नहीं लगता कि आज 2 तारीख है और आप दिन में ही मुंगेरी लाल के सपने देख रहे हैं जिसका कोई, जिसका कोई मतलब ही नहीं है?
मैंने तो मिठाई बनवानी शुरू कर दी है। देखिए नहीं नहीं, ये तो आपको कल पता चलेगा ना, जिस तरीके से वहां पर मेहनत हुई है, जिस तरीके से आकाश आनंद जी और बहन जी ने मोर्चा संभाला है, पहली दफा ऐसा हुआ है कि तेलंगाना से लेकर राजस्थान तक बहन जी ने पूरे पूरे चुनाव प्रचार में वहां अपनी पूरी शिरकत की है, पूरा वहां पर रैलियों के अलावा पर्सनल कार्यकर्ताओं से मिलकर के, लोगों से मिलकर के काम किया है। आकाश आनंद जी ने जिस तरीके से छह महीने पहले भूमिका बनाई और वहां के लोकल लीडरशिप लगे हुए हैं और आर एस प्रवीण साहब आईपीएस नौकरी छोड़ करके दो साल तीन साल से वहां पे मेहनत कर रहे थे और जो दिखाई दे रहा है वहां पर तेलंगाना में और मध्य प्रदेश, राजस्थान और ये ये छत्तीसगढ़ में, तो वहां पर देखिए bahujan samaj party अब अब पूरा कांटा बन के इन मनुवादियों के गले में फंसने वाली है कल। और बिना bahujan samaj party के कहीं भी सरकार नहीं बनेगी किसी भी किन्हीं भी परिस्थितियों में।
आश्वस्त हैं आप?
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। पहले पहले जब जब वहां पर पहला जब वो आएगा, रुझान आएगा, तो हाथी सबसे पहले दिखाई देगा। इसको आप लिख लीजिए। सिर्फ मुश्किल से मुश्किल 18 घंटे बचे होंगे।
लेकिन कांग्रेस पार्टी और बीजेपी तैयारी कर रही है जीत की, पता चला कि होटल को बुक कर लिया गया कर्नाटक में, रिसोर्ट बुक कर लिया गया है।
हाँ, तो उनकी मिली भगत है ना, आपस में ही बांटना चाहते हैं। जिस तरीके देखिए अभी छह महीने पहले तीन राज्यों के चुनाव हुए थे, दिल्ली का नगर पालिका नगर निगम का हुआ था, हिमाचल का हुआ था और गुजरात का। इन तीनों मनुवादियों ने छोटे भाई को तो दिल्ली दे दिया, छोटी वो नगर पालिका, और एक भाई ने वो हिमाचल ले लिया और एक भाई ने गुजरात ले लिया। तो ये सब मशीनों के खेल हैं और इनका मीडिया जो है वो पहले से भूमिका बना देता है। देखिए आप EXIT POLL देखो, वहां पर बैठ के एंकर ऐसे बोल रहा है कि पचास परसेंट एस सी एस टी में से बीस परसेंट कांग्रेस को चले गए, तीस परसेंट बीजेपी को चले गए। तुम्हें कैसे पता चल गया, कैसे चले गए भाई? तुम कौन हो, तुम्हें कैसे पता चला जादू मंत्र से? ज्यादा से ज्यादा ये लोग पांच हजार, छह हजार या दस हजार आदमियों से पूछते हैं EXIT POLL में, तो तुमने कैसे बता दिया कि इतना ये ओबीसी वोट, इतना इसको बीजेपी को शेयर चला गया, इतना कांग्रेस को चला गया, वो बाकी कहां गए? जो बहुजन, देखिए जीजीपी और बीएसपी दो राज्यों में बड़ी पार्टियां मिलकर के लड़ रही हैं, जिनका अपना वोट ऑलरेडी वहां बीस से और बाईस परसेंट हो जाता है कमिटेड वोट, और तो उस, वो वोट एस सी एस टी का नहीं है, वो क्या जनरलों का है, उनका वोट कहां गया, वो वोट कैसे चला गया? इतने कॉन्फिडेंस से गुमराह कर रहे हैं पूरे समाज को, पूरे देश को, कि जैसे कि वो पोलिंग, वो अकाउंटिंग हो चुकी है और फैसले आ चुके हैं और सारा डाटा आ चुका है कि इतना वोट एससी का गया, इतना एससी एसटी का गया, इतना ओबीसी का, इतना जनरल का, इतना महिलाओं का। ऐसे भूमिका क्रिएट कर रहे हैं कि जैसे कि पूरा प्रचार इनको, इनको सब पता है। और जबकि देखिए ये बिल्कुल गैर कानूनी है, इलेक्शन कमीशन को इस पे पूरा वो लेना चाहिए। आप वो कर सकते हैं, आप जज कर सकते हैं कि एक, एक अपना अनुमान बता सकते हैं, ओपिनियन दे सकते हैं, लेकिन आप इस तरह बोल रहे हो, मैं आज तक पे देख रहा हूं कि वो ऐसे बोल रही है एंकर कि जैसे कि इतना परसेंट वोट ऑलरेडी बट करके टीवी पे लगा हो, इलेक्शन कमीशन के खाते में आ गया हो।
ओपिनियन दे सकते हैं,
ये गुमराह कर रहे हैं, bahujan samaj party को रोकने की इनकी साजिश है। और ये सारे जो ये बना रहे हैं दृश्यम, ये रात को वहां स्टोर रूम में जा करके और वहां पर ये मशीनें बदलेंगे, क्योंकि सब कुछ इनके पास है। यही तो, यही तो वहां के रक्षक हैं, यही सिक्योरिटी गार्ड हैं, यही भक्षक हैं, ये अपने आप कर लेंगे इलेक्शन कमीशन से लेकर के, और तमाम लोग इनके साथ मिले हुए हैं। तो इस वजह से, इस वजह से ये, ये, ये इतने, इतने एक दृश्य कायम कर रहे हैं।
लेकिन अभी अभी से ही आप लोग रोना स्टार्ट कर दिए हैं, ईवीएम ईवीएम का विलाप करने लगे हैं, तो पहले आप लोगों ने नहीं किया ना।
नहीं, वो दिखाई दे रहा है ना, नहीं नहीं किया, बहन जी ने लगातार बोला है, आपको शायद पता नहीं है, अभी ये ट्वीट देख लो पंद्रह दिन बीस दिन पहले का भी, वो लगातार अपनी रैलियों में भी इस बात को बोलती आ रही हैं। इकलौती एकमात्र नेता है जो लगातार ईवीएम के खिलाफ बोल रही हैं। लेकिन बहन जी ने कहा कि ईवीएम की बात ठीक है, लेकिन उसके बावजूद भी हम लड़ना थोड़ी छोड़ेंगे, लड़ेंगे, जम के लड़ो, आज नहीं तो कल इनको हरा के छोड़ेंगे। और ये बात इसलिए क्योंकि ये तो दिखाई दे रहा है ना, सुप्रीम कोर्ट ने भी कह, कहने के बावजूद भी इन्होंने अमेंडमेंट कर दिया और उसको नहीं हटाया, इलेक्शन कमीशन के कमिश्नर को नहीं हटाया। क्या मतलब है, क्या तरीका है कि इसका मतलब ये कि तमाम मिले हुए हैं और ये मीडिया इनका भोंपू है।
गोदी मीडिया अर्थात बीजेपी मीडिया और गांधी मीडिया अर्थात कांग्रेसी मीडिया, कांग्रेसी बीजेपी को खिलाफ बोल रहे हैं और, और ये गोदी मीडिया कांग्रेस के खिलाफ बोल रहा है। ये सिर्फ एक नूरा कुश्ती है। बाकी एक राष्ट्रीय पार्टी इतनी बड़ी जिसका इतना बड़ा वोट बैंक ऑलरेडी है, छह विधायक थे राजस्थान में और सात परसेंट वोट था bahujan samaj party के पिछले उसमें, वहां पर छत्तीसगढ़ में बारह परसेंट वोट और, और दो सीटें और दस बारह सीटें ऐसी थी जिसमें दूसरे नंबर पे दो, दो सौ, तीन सौ के वोट से आ रहे।
लेकिन ज्ञानी जी सवाल है ना कि हमने देखा 2018 में किस तरीके से जो विधायक थे बसपा के चले गए कांग्रेस पार्टी में।
वो जाना अलग है, वोट तो हमारा है ना, विधायक तो चले गए ना, अब कैसे रो रहे थे गधे की तरह। अभी उनको ना कांग्रेस ने वोट दिया, वो टिकट दिया ना कि रो रहे थे ना। बहन जी ने कहा गद्दारों को कोई, कोई, कोई माफी नहीं, और नए नए वो खड़े करे, जहां हमारी छह सीटें हैं वहां तो कोई नहीं हरा सकता, वहां पर हमारा सात से आठ परसेंट वोट है और ये दिखा नहीं रहे, सात आठ परसेंट वोट कम होता है। और ऊपर उसके बाद अगर हमारा जीजीपी मिल जाती है और जीजीपी और बीएसपी का छत्तीसगढ़ में अकेले बीस परसेंट से ज्यादा कमिटेड वोट है और आप दिखा नहीं रहे हो उनको, ये, ये मीडिया चैनल दिखा नहीं रहा है, सिर्फ कांग्रेस बीजेपी कांग्रेस बीजेपी, इनकी ये साजिश है इस देश में लोकतंत्र को खत्म करने की साजिश है। और ये भोंपू मीडिया, ये, ये, ये जातिवादी मीडिया, ये उसको दिखा नहीं रहा bahujan samaj party को, जबकि एक बहुत बड़ा फेरबदल कल होने वाला है।
चलिए, गंभीर आरोप लगा रहे हैं कि जातिवादी मीडिया सच्चाई को नहीं दिखा रहा, bahujan samaj party का बाइकॉट एक गोदी मीडिया कर चुका है। लेकिन कल दोपहर 12 से 1 बजे तक पूरी पिक्चर क्लियर हो जाएगी कि कौन जीतेगा, कौन हारेगा, कौन सत्ता में रहेगा, कौन सत्ता से बाहर होगा। लेकिन अशोक अज्ञानी कह रहे हैं कि जो सारे रिकॉर्ड bahujan samaj party के थे, सारे रिकॉर्ड bahujan samaj party इस बार ध्वस्त करने जा रही है और बहुत आगे बढ़ती हुई bahujan samaj party दिखाई दे रही है। आपको क्या लगता है क्या होगा bahujan samaj party का 4-5 राज्यों में? क्योंकि 4 राज्यों के नतीजे कल आएंगे, मिजोरम का जो रिजल्ट है, फैसला है, वो परसों आएगा, 4 दिसंबर को आएगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। कैमरा पर्सन बॉबी के साथ मैं Naveen Kumar Nandan, national Dastak, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।